हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके Admission और आपके Re-registration की Last Date के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके Admission और Re-registration की जो Last Date है वो 31 July है। ऐसे में स्टूडेंट्स का कहना है कि 31 July के बाद आगे जो Last Date है उसे और भी एक्सटेंड किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि Re-registration की जो Last Date है वो यहाँ पर 31 July है और ऐसे में अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने अपना Re-registration नहीं करवाया है। तो अगर आपने भी अपना Re-registration नहीं करवाया है नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए तो अपना Re-registration करवा लें। Re-registration का मतलब है नेक्स्ट ईयर में Admission या नेक्स्ट ईयर में Re-registration। आपका रिजल्ट नहीं आया है, क्योंकि हम बिना रिजल्ट के भी और बिना एग्ज़ाम के भी अपना Re-registration यानी Admission नेक्स्ट ईयर में करवा सकते हैं। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने अपना Re-registration नहीं करवाया है, टाइम से पहले आप अपना Re-registration करवा लें। आप वेट ना करें Last Date का, क्योंकि Last Date एक्सटेंड तो होगी पर लेट फाइन के साथ एक्सटेंड होगी। मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था कि आप टाइम से Re-registration करवा लें जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि Last Date अगर नहीं बढ़ती है तो आपको फिर सिक्स मंथ का वेट करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि अगर Re-registration की Last Date 31 July के बाद आगे एक्सटेंड होगी या नहीं होगी, तो Re-registration की Last Date को 31 July के बाद आगे भी एक्सटेंड किया जाएगा, पर ये Last Date आगे लेट फाइन के साथ दो सौ रुपये या फिर पाँच सौ रुपये लेट फाइन के साथ आगे एक्सटेंड की जाएगी। तो अगर आप लेट फाइन से बचना चाहते हैं तो आप जल्द से जल्द अपना Re-registration करवा लें। इसके बाद बात करते हैं आपके फ्रेश Admission की। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी आपके July 2024 सेशन के लिए फ्रेश Admission चल रहे हैं। अगर आप IGNOU में किसी भी bachelor degree, master degree, diploma, PG diploma, certificate या किसी भी प्रोग्राम में Admission लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप IGNOU में Admission ले सकते हैं। अभी आपके 31 July तक Admission चल रहे हैं। इसके बाद ये Admission की जो Last Date है 31 July के बाद एंड हो जाएगी। अभी स्टूडेंट्स का कहना है कि 31 July के बाद Last Date एक्सटेंड होगी या नहीं होगी। तो मैंने आपको बताया था कि IGNOU में जो Admission है लगभग अगस्त सितंबर तक चलते हैं, पर Admission जो है वो क्लोज भी कर दिए जाते हैं। इसमें जो सेमेस्टर बेस्ड या सर्टिफिकेट बेस्ड प्रोग्राम है, जैसे कि सेमेस्टर मोड के बीसीए, एमसीए और आपके सर्टिफिकेट बेस्ड प्रोग्राम है, उन्हें क्लोज कर दिया जाता है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम और Assignment भी आ जाते हैं। ऐसे में स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम की तैयारी और Assignment भी बनाने होते हैं, इसलिए सेमेस्टर मोड और सर्टिफिकेट मोड के प्रोग्राम जो होते हैं उन्हें क्लोज कर दिया जाता है लगभग। फिर भी आगे आपकी जो Last Date है 31 July के बाद, इसे और 15 दिनों के लिए एक्सटेंड किया जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट्स अपना फ्रेश Admission या Re-registration नहीं करवा पाए हैं तो आपके पास अभी 31 July तक का समय है। 31 July के बाद Last Date को एक्सटेंड किया जाएगा आगे 13 या 15 अगस्त तक। तो 15 अगस्त तक जब ये Last Date एक्सटेंड होगी, इसके बाद Re-registration की Last Date को लेट फाइन के साथ भी एक्सटेंड किया जा सकता है। और अगर हम फ्रेश Admission की बात करें तो फ्रेश Admission की Last Date को लगभग वही 15 अगस्त तक Admission चलेंगे इसके। इसके बाद इसकी जो Last Date है उसे विदाउट लेट फाइन एक्सटेंड किया जाएगा। इसके सभी प्रोग्राम की जो Last Date है उसे 15 अगस्त तक बढ़ाया जाएगा। सिर्फ कुछ एक प्रोग्राम जैसे कि सर्टिफिकेट और सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम जो हैं उनकी Last Date शायद ना बढ़े, बाकी सभी प्रोग्राम बैचलर और मास्टर डिग्री के सभी प्रोग्राम की डेट को बढ़ाया जाएगा। तो अगर आपने Admission नहीं लिया है तो जल्द से जल्द Admission ले लें और Re-registration करवा लें। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।